Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित फ़र्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों राजनीति विज्ञान यानी कि Political Science के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई है। सेकंड पेपर है वो जिनका भी राजनीति विज्ञान यानी कि Political Science का है, तो दोस्तों वो यह टेस्ट है वो अवश्य दें। कुल 150 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। इसलिए दोस्तों टेस्ट है वो आपको अवश्य देना है। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और आपको दोस्तों जो भूगोल से हैं तो उनको भूगोल का भी मॉडल पेपर मिलेगा, ठीक है। तो शर्त यही है रोजाना आपको मेरे साथ में चलना है। आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, आगे हम जो आने वाले मॉडल पेपर भी आपको वहीं मिलेंगे। फ़र्स्ट ग्रेड राजनीति विज्ञान मॉडल पेपर के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा, ठीक है। तो आगे वाले मॉडल पेपर भी आपको वहीं मिलेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन राज्य नहीं है? बताइए निम्नलिखित में से कौन राज्य नहीं है? यहां पर देखिए फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, गार्बिया। दोस्तों ये तीनों क्या है? ये तीनों राज्य हैं, लेकिन दोस्तों न्यूयॉर्क राज्य नहीं है। यहाँ पर न्यूयॉर्क दोस्तों आप सभी को पता है अमेरिका में आता है, और अमेरिका और भारत ये दोनों राज्य की संज्ञा देते हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर का प्रश्न है, जिस राजनीतिक दार्शनिक दार्शनिक ने सर्वप्रथम राजनीति शास्त्र में आधुनिक राज्य की अवधारणा को प्रस्तुत किया वह था। जिस राजनीतिक दार्शनिक ने सर्वप्रथम राजनीति शास्त्र में आधुनिक राज्य की अवधारणा को प्रस्तुत किया वह कौन था? वो था दोस्तों अरस्तु। यहां पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, अरस्तु। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, राज्य के ऐतिहासिक विकास का कौन सा क्रम सही है? राज्य के ऐतिहासिक क्रम, ऐतिहासिक विकास का कौन सा क्रम सही है? दोस्तों वो क्रम है, वो क्रम है दोस्तों पूर्वी राज्य, रोमन साम्राज्य, सामंती साम्राज्य, राष्ट्र राज्य। तो यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए राज्य अपूर्त तथा सरकार मूर्त है, बिल्कुल सही है, ठीक है। और देखिए दोस्तों इसमें समाज राज्य से व्यापक है, समाज राज्य से व्यापक है।
ठीक है, और देखिए दोस्तों इसमें देखिए इसमें राज्य अमूर्त तथा सरकार मूर्त है, समाज राज्य से व्यापक है, सरकार राज्य की अभिकर्ता है। ये दोस्तों ये तीनों कथन है, ये इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। चौथा देखिए इसमें राज्य की सदस्यता ऐच्छिक है, राज्य की सदस्यता ऐच्छिक है, ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा। देखिए राज्य की सदस्यता है वो अनिवार्य है परंतु समाज की ऐच्छिक होती है। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर पांच नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भाषा में शब्द स्टेटस जिससे शब्द स्टेट उत्पन्न हुआ है प्रथम प्रथमतः प्रयुक्त हुआ है? निम्नलिखित में से किस भाषा में शब्द स्टेटस जिससे शब्द स्टेट उत्पन्न हुआ है प्रथमतः प्रयुक्त हुआ है? दोस्तों ये प्रथमतः प्रयुक्त हुआ है, ये प्रयुक्त हुआ है दोस्तों ट्यूटोनिक। ठीक है, ट्यूटोनिक दोस्तों ट्यूटोनिक है ये अंग्रेजी भाषा के शब्द स्टेट जिसका पर्याय है दोस्तों ट्यूटन यानी कि स्टेट्स शब्द से हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पे सिक्स नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किसका विचार है कि संप्रभुता ईश्वरीय तथा प्राकृतिक कानूनों से सीमित है? निम्नलिखित में से किसका विचार है कि संप्रभुता ईश्वरीय तथा प्राकृतिक कानूनों से सीमित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बोधा। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ये बोधा का विचार है दोस्तों। आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, राज्य उच्चतम नैतिकता का प्रतिनिधित्व करता है, यह किसका मत है? राज्य उच्चतम नैतिकता का प्रतिनिधित्व करता है, यह मत किसका है? तो दोस्तों ये मत है किसका? तो ये कांट का मत है दोस्तों। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर, कांट का मत है ये। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस एक शब्द का प्रयोग होब्स द्वारा राज्य को इंगित करने के लिए किया गया है? निम्नलिखित में से किस एक शब्द का प्रयोग होब्स द्वारा राज्य को इंगित करने के लिए किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कॉमनवेल्थ। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है, कॉमनवेल्थ समाज, राज्य तथा शासन का सामूहिक नाम है ये कॉमनवेल्थ। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अरस्तु के अनुसार सरकार का सर्वोत्तम प्रकार था। अरस्तु के अनुसार सरकार का सर्वोत्तम प्रकार था तो वो कौन सा था? वो था दोस्तों पॉलिटी। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पॉलिटी इसका राइट आंसर।
दस नंबर का प्रश्न है, सामाजिक संविदा सिद्धांत के अनुसार, सामाजिक संविदा सिद्धांत के अनुसार दोस्तों राज्य एक मानवकृत संस्था है, राज्य एक मानवकृत संस्था है। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्नांकित में से राज्य की उत्पत्ति के पितृसत्तात्मक सिद्धांत से संबंधित कौन है? निम्नांकित में से राज्य की उत्पत्ति के पितृसत्तात्मक सिद्धांत से संबंधित कौन है? तो वो है दोस्तों हेनरी मेन, हेनरी मेन। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा इसमें। आगे देखिए बारह नंबर का प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति के सावयवी सिद्धांत से किसका नाम संबंध है? बताइए दोस्तों, राज्य की उत्पत्ति के सावयवी सिद्धांत से किसका नाम संबंध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है हर्बर्ट स्पेंसर का। तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा हर्बर्ट स्पेंसर का। तेरह नंबर का प्रश्न है, नीचे लिखे गए चिंतकों में से किन लोगों ने राज्य को शक्ति के रूप में परिभाषित किया है? बताइए, नीचे लिखे गए चिंतकों में से किन लोगों ने राज्य को शक्ति के रूप में परिभाषित किया है? बताइए। तो दोस्तों देखिए इसमें अपने को कूट भाषा में है वो क्या करना है, उत्तर देना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मैकियावेली, ठीक है, ग्रीन इसमें गलत है, निस्ते सॉरी नित्से और कैटलिन, ठीक है। तो यहाँ पर है मैकियावेली, नित्से और कैटलिन, ये इन्होंने दोस्तों परिभाषित किया है इन चिंतकों ने। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक तीन चार। तो यहाँ पर इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर एक तीन चार कर लेना, इसमें देखिए इसमें काट लेना दो, ठीक है। तो यहाँ पे एक तीन चार इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर चौदह नंबर का प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से क्या करना है, सुमेलित करना है, ठीक है। अपने को बताना है कि यह अवधारणा किसने दी है। देखिए राज्य दमन का एक कृत्रिम चक्र है, राज्य दमन का एक कृत्रिम चक्र है। ये दोस्तों ये अवधारणा किसने दी है, ये दी है दोस्तों मार्क्स ने, ठीक है। याद रखना दोस्तों, राज्य दमन का एक कृत्रिम चक्र है, ये अवधारणा दोस्तों मार्क्स ने दी है। राज्य एक जीवधारी है, राज्य एक जीवधारी है, ये दी है दोस्तों हर्बर्ट स्पेंसर ने अवधारणा। और देखिए राज्य पूर्ण नैतिक विकास की आवश्यक परिस्थितियों का सर्जन करता है, ये अवधारणा दोस्तों किसने दी है, तो ये टी एच ग्रीन ने दी है, टी एच ग्रीन ने। और दोस्तों राज्य एक आवश्यक बुराई है, ये अवधारणा दोस्तों दी है जे एस मिल ने। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें चार एक दो तीन, चार एक दो तीन इसका राइट आंसर कर लेना। यहाँ पे चार एक दो तीन अपने को कूट भाषा में उत्तर देना था, ठीक है। तो यहाँ पे चार एक दो तीन इसका बिल्कुल सही। आगे देखिए राजाओं के देवी अधिकार का अग्रणी प्रवक्ता कौन है? तो दोस्तों बताइए कौन है? तो वो है जेम्स। कौन है दोस्तों बताइए? तो दोस्तों जेम्स प्रथम। तो यहाँ पर इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रत्ययवादी यानी कि आदर्शवादी विचारक नहीं है? बताइए निम्नलिखित में से कौन प्रत्ययवादी यानी कि आदर्शवादी विचारक नहीं है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए कांट है, बेथम है, बेडले है, लेकिन हिगेल नहीं है। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है, याद रखना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? हिगेल इसका राइट आंसर, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे सत्रह नंबर का प्रश्न है, वस्तुतः समस्त समाजवादियों तथा साम्यवादियों की जड़ें प्लेटो में विद्यमान है, यह टिप्पणी निम्नलिखित में से किसने दी है? वस्तुतः समस्त समाजवादियों तथा साम्यवादियों की जड़ें प्लेटो में विद्यमान है, यह टिप्पणी निम्नलिखित में से किसने दी है? तो दोस्तों ये दी है किसने? तो ये दी है सीसी मैक्सी ने। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अठारह नंबर प्रश्न है, यदि लेवियाथन इतिहास की कुंजी के रूप में व्यर्थ है तो यह राज्य के सिद्धांत के रूप में भी निष्फल है, यह कथन किसका है? दोस्तों ये कथन है ये किसका है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ये सी ई वाहन का कथन है दोस्तों। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। उन्नीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन निरंकुश राजतंत्र का समर्थन करता है? निम्नलिखित में से कौन निरंकुश राजतंत्र का समर्थन करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है होब्स। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। बीस नंबर प्रश्न है, लोक ने किस सिद्धांत का समर्थन किया? लोक ने किस सिद्धांत का समर्थन किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सीमित संप्रभुता का समर्थन किया। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, यह किसका मत था कि शासकों को संपत्ति का स्वामी नहीं होना चाहिए? यह किसका मत था कि शासकों को संपत्ति का स्वामी नहीं होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्लेटो का। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्लेटो का। आगे देखिए, संविदावादियों में कौन राज्य को प्राकृतिक अधिकारों से सीमित मानता है? संविदावादियों में कौन राज्य को प्राकृतिक अधिकारों से सीमित मानता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लॉक, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉक।
आगे देखिए, नव प्रत्ययवाद का प्रतिपादक कौन नहीं है? नव प्रत्ययवाद का प्रतिपादक कौन नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कांट। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कांट। बाकी देखिए टी एच ग्रीन और बोसांके और ब्रेडले, ये तीनों दोस्तों नव प्रत्ययवादी विचारक हैं। तो यहाँ पर इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, यह कथन है। राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, यह कथन है दोस्तों, ये कथन है हिगेल का कथन है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए सुमेलित करना है, एक तरफ प्रवक्ता है और सूची सेकंड में दोस्तों अधिकारों के सिद्धांत हैं, ठीक है। सॉरी, इसमें देखिए, इसमें सिद्धांत है वो आ, इस तरफ कर लेना इनको, ठीक है, सिद्धांत को आपको इस तरफ करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों अपने को सुमेलित करना है। देखिए अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत है, अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत, मैं यहाँ पे सी लिख देता हूँ, ठीक है, सभी के आगे, ये सभी के आगे सिद्धांत लगा हुआ है, ठीक है। अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत के दोस्तों प्रवक्ता है वो कौन थे? तो दोस्तों वो थे टी एच ग्रीन। कौन थे? टी एच ग्रीन, ठीक है। और अधिकारों का नरसंगिक सिद्धांत है, इसके प्रवक्ता थे दोस्तों जॉन लॉक। कौन थे? जॉन लॉक थे। और अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत के प्रवक्ता थे वो थे दोस्तों एडमंड बर्क, एड, एडमंड बर्क, ठीक है। और अधिकारों का वैधानिक सिद्धांत के प्रवक्ता थे दोस्तों वो है जेरेमी बेंथम, जेरेमी बेंथम। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार तीन एक दो, इसका बिल्कुल सही, चार तीन एक दो। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। छब्बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक एकीकृत सत्ता की आवश्यकता का बचाव नहीं करता है? निम्नलिखित में से कौन एक एकीकृत सत्ता की आवश्यकता का बचाव नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों क्रेब। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्रेब एक बहुलवादी विचारक है, इसलिए वह एकीकृत सत्ता की आवश्यकता का बचाव नहीं करता। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजनीति शास्त्र के समूह सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? दोस्तों कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा आर्थर बेंटले। तो यहाँ पर इसका right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए, ऑस्टिन ने संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया अपनी पुस्तक, अपनी पुस्तक कौन सी? तो दोस्तों अपनी पुस्तक विधि शास्त्र पर व्याख्यान में। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए उनतीस नंबर का प्रश्न है, संप्रभुता के विभाजन के पक्षधर हैं। संप्रभुता के विभाजन के पक्षधर है तो दोस्तों कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बहुलवादी। तो यहाँ पर इसका right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए, बहुलवादी चिंतक सामान्यतः राज्य को भिन्न एक रूप में व्यक्त करते हैं। बहुलवादी चिंतक है सामान्यतः राज्य को भिन्न एक रूप में व्यक्त करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है समुदायों का समुदाय, समुदायों का समुदाय। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर इकतीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सही है? कौन एक इसमें सही है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए सिर्फ एक ही सही है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। वैधानिक संप्रभु राजनीतिक संप्रभुत्व संप्रभु की इच्छा के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता। वैधानिक संप्रभु राजनीतिक संप्रभु की इच्छा के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता, ये कथन है दोस्तों, ये इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर है डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर है बत्तीस नंबर का प्रश्न है, संप्रभुता के सिद्धांत को विकसित करने वाला प्रथम विचारक कौन था? प्रथम विचारक था दोस्तों ऑस्टिन। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न है, किसने संप्रभुता को राज्य की सर्वोच्च इच्छा के रूप में परिभाषित किया है? किसने संप्रभुता को राज्य की सर्वोच्च इच्छा के रूप में परिभाषित किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बिलोबी ने। तो यहाँ पर इस प्रश्न का right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा बिलोबी। आगे देखिए, उदारवाद का मौलिक बुनियादी सिद्धांत है। उदारवाद का मौलिक बुनियादी सिद्धांत है तो वो कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा व्यक्तिगत स्वतंत्रता। पैंतीस नंबर प्रश्न है, जॉन लॉक को ब्रिटिश क्रांति का सिद्धांतवादी माना जाता है तथा उसका राजनीतिक दर्शन आधारशिला रखता है। जॉन लॉक को ब्रिटिश क्रांति का सिद्धांतवादी माना जाता है तथा उसका राजनीतिक दर्शन आधारशिला रखता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें उदारवादी राज्य के सिद्धांत की। तो यहाँ पर है सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। छत्तीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, उदारवाद का आर्थिक औचित्य किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? उदारवाद का आर्थिक औचित्य किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों एडम स्मिथ के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। सैंतीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन शास्त्रीय व्यक्तिवाद का प्रतिनिधि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन शास्त्रीय व्यक्तिवाद का प्रतिनिधि नहीं है? तो वो है दोस्तों देखिए John Stuart Mill, Adam Smith, Herbert Spencer, ये तीनों हैं, लेकिन नॉर्मन एंजेल ये नहीं है। तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, वितरणात्मक न्याय का अग्रणी प्रतिपादक था।
वितरणात्मक न्याय का अग्रणी प्रतिपादक था? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अरस्तु। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अरस्तु। आगे देखिए उनचालीस नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए न्याय का आधुनिक दृष्टिकोण है। न्याय का आधुनिक दृष्टिकोण है तो वो है दोस्तों विधि पालन, स्वतंत्रता एवं समानता के प्रति आदर भाव, शोषण का न होना। तो ये सभी क्या है, ये न्याय का आधुनिक दृष्टिकोण है। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। चालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए निम्नांकित में से किसने समानता के वैधानिक आयाम को व्याख्यायित करने के लिए वैधानिक व्यक्तित्व की समानता की अवधारणा का प्रयोग किया है? निम्नांकित में से किसने समानता के वैधानिक आयाम को व्याख्यायित व्याख्यायित करने के लिए वैधानिक व्यक्तित्व की समानता की अवधारणा का प्रयोग किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अर्नेस्ट बार्कर। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा अर्नेस्ट बार्कर। इकतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए कौन कौन इस विचार का अग्रणी है कि वितरणात्मक समानता को लोगों की सामर्थ्य समान करने से संबंधित होना चाहिए? कौन इस विचार का अग्रणी है कि वितरणात्मक समानता को लोगों की सामर्थ्य समान करने की करने से संबंधित होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जॉन रॉल्स। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए स्वतंत्रता के सकारात्मक सिद्धांत की विवेचना की थी, किसने की थी बताइए? तो दोस्तों ये की थी टी एच ग्रीन ने। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए निम्नलिखित में से कौन एक राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है? तो कौन एक राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है? तो दोस्तों देखिए विचरण की स्वतंत्रता, विचरण की स्वतंत्रता ये एक राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। मतदान करने की स्वतंत्रता है, ये राजनीतिक स्वतंत्रता है, लेकिन विचरण की स्वतंत्रता राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए प्रकोष्ठ संपर्क लाबिंग की कार्यशैली अपनाई जाती है। प्रकोष्ठ संपर्क लाबिंग की कार्यशैली अपनाई जाती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दबाव समूह द्वारा। तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दबाव समूहों द्वारा। आगे देखिए 45 नंबर का प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन आमंड के दबाव समूहों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन आमंड के दबाव समूहों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए यहाँ पर संरचनात्मक समूह है। ठीक है दोस्तों, संरचनात्मक समूह है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये इसमें सम्मिलित नहीं है। बाकी संस्थात्मक समूह है, समुदायात्मक समूह है और अप्रतिमानी समूह है, ये तीनों दोस्तों इसमें सम्मिलित है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे देखिए छियालीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक दबाव समूहों की तकनीक नहीं है। निम्नलिखित में से एक दबाव समूह है, यानी कि एक दबाव समूह की तकनीक नहीं है, तो वो कौन सी नहीं है? तो वो है दोस्तों एक विचारधारा का प्रसार, एक विचारधारा का प्रसार। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए कौन यह मानता है कि अधिकारों का वास्तविक संरक्षण जनमत होता है? कौन यह मानता है कि अधिकारों का वास्तविक संरक्षण जनमत होता है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गार्नर। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, गार्नर। आगे देखिए, किसने यह विचार प्रतिपादित किया कि प्रत्येक गांव पंचायत का गणराज्य होगा? किसने यह विचार प्रतिपादित किया कि प्रत्येक गांव पंचायत का गणराज्य होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गांधी जी। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, गांधी जी। आगे देखिए, मार्क्सवादी सिद्धांत के अनुसार प्राचीन काल में कौन सी व्यवस्था स्थापित थी? मार्क्सवादी सिद्धांत के अनुसार प्राचीन काल में कौन सी व्यवस्था स्थापित थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डार्विन की व्यवस्था। ठीक है, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, डार्विन की व्यवस्था। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश फेबियनवाद तथा फ्रांसीसी श्रमिक संघवाद का बौद्धिक शिशु कहा गया? निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश फेबियनवाद तथा फ्रांसीसी श्रमिक संघवाद का बौद्धिक शिशु कहा गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों श्रेणी समाजवाद को। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, श्रेणी समाजवाद को। इक्यावन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, मार्क्सवादियों के अनुसार राज्य की उत्पत्ति में किस घटक की भूमिका सर्वाधिक निर्णायक रही? मार्क्सवादियों के अनुसार राज्य की उत्पत्ति में किस घटक की भूमिका सर्वाधिक निर्णायक रही? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें संपत्ति। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, संपत्ति। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस मार्क्सवादी विचारक ने सर्वहारा के प्रजातांत्रिक अधिनायकवाद का विचार दिया? निम्नलिखित में से किस मार्क्सवादी विचारक ने सर्वहारा प्रजातांत्रिक अधिनायकवाद का विचार दिया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लेनिन ने। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लेनिन ने। आगे देखिए तिरपन नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन एक व्यक्तिवाद का समर्थक नहीं है? इनमें से कौन एक व्यक्तिवाद का समर्थक नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों इसमें प्लेटो। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, प्लेटो।
चौवन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, उदारवादी सिद्धांत के अनुसार राज्य है। उदारवादी सिद्धांत के अनुसार राज्य है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है किसी साध्य के लिए एक साधन है, किसी साध्य के लिए एक साधन है। तो यहाँ पर इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पचपन नंबर प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के पूर्व भारत में ब्रिटिश शासन को विध्वंसात्मक एवं पतनोन्मुखी किसने बताया है? तो दोस्तों बताइए किसने बताया है ये? ये बताया है दोस्तों कार्ल मार्क्स ने बताया है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मार्क्स ने भविष्यवाणी की थी कि भारत में ब्रिटिश शासन स्वयं अपने विनाश का ही कारण बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किसे grand old man of India के रूप में जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दादा भाई नौरोजी को। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। निम्नलिखित में से कौन एक अध्यक्षात्मक प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो कौन सी एक अध्यक्षात्मक अध्यक्षात्मक प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो दोस्तों इसमें देखिए आपको दिख रहा होगा राष्ट्रपति का वास्तविक सत्ता, महाभियोग की प्रक्रिया, सामूहिक उत्तरदायित्व, ये गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठावन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, संघ की सफलता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? संघ की सफलता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भौगोलिक संलग्नता, हितों की समानता, समुचित साधन, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। 59 नंबर प्रश्न है, कौन संविधान को शक्ति संबंधों की आत्मकथा मानता है? कौन संविधान को शक्ति संबंधों की आत्मकथा मानता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है हरमन फाइनर। हरमन फाइनर। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए साठ नंबर का प्रश्न है, कौन इस विचार का समर्थन करता है कि एक प्रजातांत्रिक व्यवस्था को अपने भीतर की विभिन्नता का प्रतिनिधि होना चाहिए? कौन इस विचार का समर्थन करता है कि एक प्रजातांत्रिक व्यवस्था को अपने भीतर की विभिन्नता का प्रतिनिधि होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मैकफरसन। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा मैकफरसन। इकसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों सुमेलित करना है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड यहाँ पर दे रखा है। ठीक है दोस्तों, इसमें देखिए अपने को बताना है कि कौन सा सिद्धांत है वो किसने दिया था। यहाँ पर देखिए प्रजातंत्र का शास्त्रीय सिद्धांत के प्रवक्ता है वो कौन थे दोस्तों? वो थे जॉन स्टुअर्ट मिल। ठीक है, कौन थे दोस्तों? जॉन स्टुअर्ट मिल। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसमें थोड़ा सा जो टाइप है वो सही नहीं हुआ। ठीक है, तो यहाँ पर इसमें देखिए पर ये देखिए जॉन स्टुअर्ट मिल ये इधर आ गया। ठीक है, इसको प्रश्न को छोड़ दीजिए दोस्तों।
आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन से वक्तव्य राजनीतिक दलों के बारे में सही है? अपने उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूटों की सहायता से कीजिए। ठीक है, बासठ नंबर का ये प्रश्न है, कूट भाषा में से अपने को क्या करना है, उत्तर देना है। अब देखिए इसमें, ठीक है, देखिए दल राजनीतिक प्रक्रिया का एकीकरण, सरलीकरण एवं स्तरीकरण करते हैं, बिल्कुल सही है। दल राजनीतिक नेतृत्व की भर्ती करते हैं, बिल्कुल सही है। दल विचारों के दलाल का काम करते हैं, बिल्कुल सही है। दल सांप्रदायिक मुद्दों से परहेज करते हैं, ये गलत हो जाएगा इसमें। ठीक है, ये सांप्रदायिक मुद्दों से परहेज नहीं करते, ठीक है, इनका संबंध होता है दोस्तों। तो यहाँ पर अपना इसमें एक दो तीन इसमें क्या है, सत्य है, तो यहाँ पर इसका right answer B number option हो जाएगा, एक दो तीन इसमें सत्य है। तिरसठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को जाना जाता है। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को जाना जाता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मोंटेगू घोषणा के नाम से। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। चौसठ नंबर का प्रश्न है, बाल गंगाधर तिलक द्वारा स्थापित होम रूल लीग का इनमें से कौन सा प्रथम अध्यक्ष था? बाल गंगाधर तिलक द्वारा स्थापित है होम रूल लीग का इनमें से कौन सा प्रथम अध्यक्ष था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लोसेफ बेप्टिस्टा, लोसेफ बेप्टिस्टा। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। पैंसठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, स्वराज पार्टी का संस्थापक अध्यक्ष कौन था? स्वराज पार्टी का संस्थापक अध्यक्ष कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सी आर दास। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सी आर दास। छियासठ नंबर का प्रश्न है, आर्य समाज का संस्थापक सदस्य कौन था? आर्य समाज का संस्थापक सदस्य कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बताइए, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, स्वामी दयानंद सरस्वती ने बंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, स्वामी दयानंद सरस्वती। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। एक तरफ देखिए आंदोलन है या विभाजन दे रखा है और दूसरी तरफ दोस्तों उनसे संबंधित सन दे रखी है, सुमेलित करना है। यहाँ पर देखिए असहयोग आंदोलन कब हुआ था? ये दोस्तों 1920 में हुआ था। लखनऊ पैक्ट समझौता कब हुआ था? ये 1916 में हुआ था। बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था और सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में हुआ था। ठीक है, चार एक दो तीन इसका राइट आंसर होना चाहिए। तो यहाँ पर अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन जो महात्मा गांधी की अध्यक्षता में हुआ वह निम्नलिखित में से किस जगह संपन्न हुआ? दोस्तों वो संपन्न हुआ कहाँ पर है? तो वो संपन्न हुआ बेलगांव में 1924 में। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस वर्ष कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 1916 में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, असहयोग आंदोलन के कार्यक्रमों में निम्नलिखित में से कौन सा एक सम्मिलित नहीं था? तो कौन सा एक सम्मिलित नहीं था वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार बिल्कुल सही है, न्यायालयों का बहिष्कार ये भी बिल्कुल सही है, कानूनों की अवमानना, कानूनों की अवमानना ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के अंतर्गत है निर्वाचनों का बहिष्कार, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसमें इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये दोस्तों सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये कानूनों की अवमानना इसमें सम्मिलित नहीं था। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? प्रथम महिला अध्यक्ष थी दोस्तों Shrimati Annie Besant. Right answer हो जाएगा इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, माउंटबेटन योजना आधार बनी है। माउंटबेटन योजना आधार बनी है, यह योजना आधार बनी है दोस्तों सत्ता के स्थानांतरण का। तो यहाँ पर इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। कांग्रेस के प्रारंभिक 20 वर्षों में निम्नलिखित में से किसने तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष का कार्य किया है? बताइए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष कौन बने हैं? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दादा भाई नौरोजी। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है, अब ये दोस्तों ये तो आप सभी को पता भी होना चाहिए कि कब कब बने थे। देखिए, कांग्रेस के आरंभिक 20 वर्षों में दादा भाई नौरोजी, ठीक है, अठारह सौ छियासी कलकत्ता, और दोस्तों लाहौर में बने थे फिर, ठीक है, और फिर उसके बाद में ये कलकत्ता में वापस बने थे, ठीक है, उन्नीस सौ छह में। तो इन्होंने तीन अधिवेशनों की अध्यक्षता की है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर दोस्तों बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया था? तो भारत छोड़ो प्रस्ताव दोस्तों उन्नीस सौ बयालीस में बंबई अधिवेशन में किया था। तो यहाँ पर C number option right answer. पिचहत्तर नंबर प्रश्न है, भारत एक गणराज्य है क्योंकि, भारत एक गणराज्य है क्योंकि, क्योंकि भारत में राज्याध्यक्ष राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। छिहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की संघ सूची से संबंधित नहीं है? बताइए कौन सा विषय भारतीय संविधान की संघ सूची से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए रक्षा, विदेशिक मामले, रे, रेलवे, ये इसमें संघ सूची में है लेकिन कृषि नहीं है। तो यहाँ पर इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। सतहत्तर नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती, समवर्ती सूची का है? तो समवर्ती सूची का विषय कौन सा है? तो वो है दोस्तों आपराधिक मामले। तो यहाँ पर इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, जिस संविधान संशोधन से नागरिकों के संपत्ति के अधिकार का मूलाधिकारों की सूची से निष्कासन किया गया वह है।
जिस संविधान संशोधन से नागरिकों के संपत्ति के अधिकार का मूलाधिकारों की सूची से निष्कासन किया गया वह है, तो ये तो सभी को पता होगा, चौवालीसवां संविधान संशोधन, जो संपत्ति का अधिकार था उसको हटा दिया गया था। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी योजना संविधान सभा के संगठन का आधार थी? सही उत्तर हो जाएगा वो है कैबिनेट मिशन योजना। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किस अधिनियम द्वारा भारत में संघ शासन प्रणाली प्रस्तावित की गई थी? निम्न में से किस अधिवेश किस अधिनियम द्वारा भारत में संघ शासन प्रणाली प्रस्तावित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भारत सरकार अधिनियम 1935। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित अधिनियमों में से किसने भारत में पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन का प्रावधान किया? निम्नलिखित अधिनियमों में से किसने भारत में पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन का प्रावधान किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भारतीय परिषद अधिनियम 1909, ठीक है, जिसको अपन मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी बोलते हैं। तो यहाँ पर इसका right answer C number option बिल्कुल सही। आगे देखिए, किसने कांग्रेस को सूक्ष्म अल्पसंख्यक कहा था? किसने कहा था? ये कहा था दोस्तों लॉर्ड डफरिन ने। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में राष्ट्रवाद के उदय में एक कारक नहीं रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में राष्ट्रवाद के उदय में एक कारक नहीं रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें मुस्लिम संप्रदायवाद। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर डी है, वो इसका बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए, असेंबली बम मुकदमा उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, बिल्कुल सही है। काकेरी सॉरी काकरी मुकदमा 1925 में, कानपुर षड्यंत्र उन्नीस सौ उनतीस में, मेरठ षड्यंत्र ये 1926 दे रखा है, यहाँ पे उन्नीस सौ उनतीस आएगा। ठीक है, यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बारदोली सत्याग्रह में। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है?
निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान है भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अनुच्छेद 105। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अनुच्छेद 105। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। तो राइट आंसर इसमें डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्यवाही में यानी कि कार्यवाही में, कार्यवाही सभा में भाग ले सकता है? बताइए, ये तो सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। कौन राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है? कौन ले सकता है दोस्तों? मंत्री जो राज्यसभा का सदस्य हो वो भाग ले सकता है। यहाँ पर C number option right answer. आगे देखिए, निम्नांकित में से किस राज्य की व्यवस्थापिका में द्वितीय सदन नहीं है? निम्नांकित में से किस राज्य की व्यवस्थापिका में द्वितीय सदन नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तमिलनाडु। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तमिलनाडु में द्वितीय सदन नहीं है, ठीक है। उत्तर प्रदेश, कर्नाटक और बिहार तीनों में है। आगे देखिए, विधानसभा के सदस्यों की निहरताओं से संबंधित प्रश्नों पर अंतिम विनिश्चय किसके द्वारा लिया जाता है? तो अंतिम निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? ये लिया जाता है दोस्तों राज्यपाल द्वारा। तो यहाँ पर अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, यहाँ पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 16 के किस खंड के अंतर्गत पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 16 के किस खंड के अंतर्गत पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है खंड चार के लिए। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है? तो कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है लोक प्रतिनिधियों का सम्मान करना, ये मूल कर्तव्य नहीं है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे भारत में शोषण के विरुद्ध अधिकार में निहित है, भारत में शोषण के विरुद्ध अधिकार में निहित है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो ये आप अनुच्छेद तेईस और चौबीस तो पढ़ा ही होगा दोस्तों आपने। तो यहाँ पे मानव व्यापार का निषेध तथा बेगार खतरनाक व्यवसायों में बाल श्रम का निषेध, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों। आगे देखिए, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? मूल अधिकारों का संरक्षक है दोस्तों न्यायपालिका। आगे देखिए, निम्न में से किसे पंथ निरपेक्ष राज्य कहा जाएगा? किसे पंथ निरपेक्ष राज्य कहा जाएगा दोस्तों? वह राज्य जिसका कोई धर्म न हो तथा जो धर्म के आधार पर भेदभाव न करता हो, वो है दोस्तों पंथ निरपेक्ष राज्य। यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, क्षेत्रीय परिषदें हैं, क्षेत्रीय परिषदें हैं दोस्तों, ये परिषदें हैं परामर्शदात्री इकाइयाँ। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 97 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भारत में योजना आयोग का पदेन सभापति कौन है? भारत में योजना आयोग का पदेन सभापति कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रधानमंत्री, ठीक है। और इसको नीति आयोग में परिवर्तित किया गया है, तो नीति आयोग का पदेन सभापति कौन है? तो वो है प्रधानमंत्री। आगे देखिए, संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसे देता है? तो दोस्तों वार्षिक प्रतिवेदन ये राष्ट्रपति को देता है, तो यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ग्राम पंचायत अपने सभी कार्यों के लिए, ग्राम पंचायत अपनी, अपने सभी कार्यों के लिए ग्राम सभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पर सौ नंबर का प्रश्न है, संविधान के तेहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था निम्न में से किस पर लागू नहीं होगी? संविधान के तेहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था निम्न में से किस पर लागू नहीं होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नागालैंड, मेघालय, मिजोरम। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, न्यायाधीशों के वेतन एवं पेंशन संबंधी प्रावधान है भारतीय संविधान के किस भाग में उपबंधित है? न्यायाधीशों के वेतन एवं पेंशन संबंधी प्रावधान है भारतीय संविधान के किस भाग में उपबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है द्वितीय सूची में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा दूसरे नंबर की सूची है, ठीक है, उसमें दूसरे नंबर की अनुसूची है उसमें। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, न्यायिक समीक्षा दर्शाती है कि सर्वोच्च न्यायालय रखता है, सर्वोच्च न्यायालय रखता है भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगा सकता है। तो यहाँ पर अपना इसमें पहला नंबर का है वो दोस्तों इसमें ऑप्शन दे नहीं रखा, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय सभी संवैधानिक मामलों के संबंध में अंतिम प्राधिकार रखता है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर जो मैं आपको बता रहा हूँ वही है, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय सभी संवैधानिक मामलों के संबंध में अंतिम प्राधिकार रखता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से एक मुख्यमंत्री का राज्यपाल के प्रति कर्तव्य नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अपने दल की नीतियों के बारे में सूचित करना। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारत का प्रधानमंत्री होता है, दोस्तों भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त होता है, यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, राष्ट्रपति नियुक्त करता है। आगे देखिए, किसी प्रांत के राज्यपाल को, किसी प्रांत के राज्यपाल को कुछ निश्चित मामलों में विवेकाधिकार यानी कि विशेषाधिकार है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपराष्ट्रपति के बारे में सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक उपराष्ट्रपति के बारे में सही नहीं है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए, वह अपना कार्यकाल सॉरी वह अपना कार्यालय पद की अवधि समाप्त होने के तत्काल बाद छोड़ेगा। वह अपना कार्यालय पद की अवधि समाप्त होने के तत्काल बाद छोड़ेगा। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 107 नंबर प्रश्न है, भारत में महान्यायवादी को, भारत में महान्यायवादी को दोस्तों राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, केंद्र में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है, केंद्र में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बाह्य एवं आंतरिक आपातकालीन स्थिति में दोस्तों केंद्र में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही।
आगे देखिए, हिंद स्वराज नामक पुस्तक के रचयिता हैं। हिंद स्वराज नामक पुस्तक के रचयिता है तो दोस्तों वो कौन है? तो वो है दोस्तों महात्मा गांधी। यहाँ पर राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, महात्मा गांधी। आगे देखिए 110 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म इसमें सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए एक तरफ लेखक है, दूसरी तरफ रचनाएं हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए होब्स, होब्स की जो रचना है वो दोस्तों लेवियाथन दे रखी है, बिल्कुल सही है। रूसो की रचना दोस्तों यहाँ पर है सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये दे रखी है, बिल्कुल सही है दोस्तों। कार्ल मार्क्स की दोस्तों यहाँ पे स्टेट एंड रिवॉल्यूशन दे रखी है, जो कि इसमें गलत दे रखी है दोस्तों। स्टेट एंड रिवॉल्यूशन है ये लेनिन की, ठीक है, ये लेनिन की, लेनिन है, ठीक है। तो दोस्तों ये लेनिन की रचना है ये, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और लॉक की रचना है दोस्तों ए लेटर ऑफ टॉलरेशन। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा D number, sorry C number का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए द मॉडर्न स्टेट के रचयिता हैं। द मॉडर्न स्टेट के रचयिता कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मेकाइवर। ये मॉडर्न द मॉडर्न स्टेट के रचयिता हैं, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 112 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है? यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा गवर्नर, गार्नर में देखिए दोस्तों political science and government, Bryce में देखिए मॉडर्न डिमो मॉडर्न डेमोक्रेसीज, ठीक है। सिले में देखिए the theory of the state. तो दोस्तों ये अपना सी नंबर का ऑप्शन है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। बाकी मेकाइवर का दोस्तों दी मॉडर्न स्टेट ये बिल्कुल सही हो जाएगा इसमें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे बिहाइंड we welfare state के लेखक कौन है? दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं वो है दोस्तों गुन्नार मिडल। तो यहाँ पर इसका right answer C number option हो जाएगा। 114 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए कौन पावर एलिट नामक ग्रंथ के लेखक हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है C Wright Mills, D number option बिल्कुल सही। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, एक तरफ लेखक है दूसरी तरफ पुस्तक है। देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की पुस्तक का नाम क्या है? तो दोस्तों वो है at the feet of Mahatma Gandhi, at the feet of Mahatma Gandhi ये है दोस्तों इनकी पुस्तक का नाम, ठीक है। और महात्मा गांधी की पुस्तक का नाम यंग इंडिया है, ठीक है। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पुस्तक का नाम है वो है दोस्तों इंडिया विंस फ्रीडम। और सुभाष चंद्र बोस की है दोस्तों दी इंडियन स्ट्रगल। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो एक चार तीन, तो यानी कि अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए, भारतीय तथा अमेरिकी संघीय व्यवस्था में एक प्रमुख भेद है कि, यानी कि एक प्रमुख अंतर है कि, वो अंतर क्या है? वो अंतर है दोस्तों इसमें देखिए, राज्यों और संघ के अधिकार क्षेत्र स्पष्ट रूप से निर्धारित है, लिखित संविधान है, ठीक है, नागरिकों के मूल अधिकार दिए गए हैं। दोस्तों जो एक अंतर है वो है अमेरिकी सीनेट में राज्यों को समान प्रतिनिधित्व प्राप्त है, जबकि भारत की राज्यसभा को यह प्राप्त नहीं है। तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये एक अंतर है। आगे देखिए, एक संघीय प्रणाली में केंद्र सरकार को प्रदत्त शक्तियों की गणना संविधान करता है, तथापि कुछ निहित शक्तियां भी होती है। निहित शक्तियों का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो वो दोस्तों अमेरिका सर्वोच्च न्यायालय द्वारा प्रतिपादित किया गया था। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वांचू रिपोर्ट के आधार पर प्रथमतः भाषा के भाषीय राज्य गठित किया गया था। वांचू रिपोर्ट के आधार पर प्रथमतः भाषा के भाषीय राज्य गठित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ तिरपन। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वर्ष 2003 में गोरखाओं को पिछड़े वर्ग का स्तर किस प्रदेश में प्रदान किया गया है? वर्ष 2003 में गोरखाओं को पिछड़े वर्ग का स्तर किस प्रदेश में प्रदान किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उत्तरांचल में। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारत सरकार के लिए हिंदी भाषा का विकास है। भारत सरकार के लिए हिंदी भाषा का विकास है दोस्तों एक संवैधानिक प्रतिबद्धता, तो यहाँ पर C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र के में। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, विकास का अर्थ है दोस्तों, विकास का अर्थ क्या है? विकास का अर्थ है अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। देखिए, शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, तीस। आगे देखिए, यहाँ पे एक सौ तेईस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए यानी कि साइकोलॉजी, ठीक है, साइकोलॉजी से संबंधित तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए यहाँ पे निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? तो कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? दल समूह में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, ये तीनों दोस्तों पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता है, लेकिन खेलने की अवस्था नहीं है। तो यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, खिलौनों की आयु कहा जाता है, बताइए खिलौनों की आयु कहा जाता है, तो दोस्तों ये पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, उपलब्धि अभिप्रेरक के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन इसमें सही है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। डायरेक्ट बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे आप वीडियो स्टॉप करके और ये सारे के सारे आप तीनों कथन पढ़ लीजिए, ठीक है। मैं आपको डायरेक्ट उत्तर बता रहा हूँ, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए निम्न में से किस विधि का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए? तो किस विधि का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए? तो वो है दबाव से किसी बात या विचार के लिए राजी करना। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पाँच वर्ष का राजू अपनी खिड़की के बाहर तूफान को देखता है, बिजली चमकती है और कड़कने की आवाज आती है। राजू शोर सुन कर उछलता है, बार बार घटना होती है, फिर कुछ देर शांति के पश्चात बिजली कड़कती है। राजू बिजली की गर्जना सुनकर उछलता है। राजू को उछलना सीखने के लिए किस सिद्धांत का उदाहरण है? दोस्तों नॉर्मल है, ये शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत का उदाहरण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने से व्यवहार में होने वाले अस्थायी परिवर्तन कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है दोस्तों अभ्यस्तता। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा कथन अभिप्रेरणा एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है? निम्न में से कौन सा कथन है अभिप्रेरणा एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखना। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण है? सकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण है? तो वो है दोस्तों मित्रों के द्वारा उपहास। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मित्रों के द्वारा उपहास। आगे देखिए, सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना प्राय है। सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना प्राय है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए लाभकारी है या हानिकारक, यह इस पर निर्भर करता है कि प्रशिक्षण में किस प्रकार की विधि का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था के उपयुक्त नहीं है? निम्न में से कौन सा विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था के उपयुक्त नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना, व्यक्ति के आत्मनिर्भरता प्राप्त करना। तो यहाँ पर है बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन इसमें सत्य नहीं है? यहाँ पर देखिए, विकास उकसाने या बढ़ावा देने से नहीं होता है, तो यहाँ पर इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कमजोर वर्ग के बालक से तात्पर्य है, कमजोर वर्ग के बालक से तात्पर्य है, तो क्या तात्पर्य है दोस्तों? इससे तात्पर्य ऐसे अभिभावक के बालक से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से नीचे के वर्ग में आते हैं, वो कमज़ोर वर्ग के बालक के की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही।
ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर एक सौ पैंतीस नंबर का प्रश्न है, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालयी वातावरण। तो यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है? तो कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अंतर्व्यक्तिक संबंधों का कमजोर होना, ये नहीं है, बाकी तीनों है। आप वीडियो स्टॉप करके पढ़ लीजिए तीनों को। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है, राइट आंसर हो जाएगा समावेशी शिक्षा द्वारा, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा व्यवहार भावनात्मक बाधा को प्रदर्शित नहीं करता? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों स्वालीनता। तो यहाँ पर अपना डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके, ताकि संतुष्ट किया जा सके आवश्यकताओं को। तो यहाँ पर D number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, कुछ लोगों का कहना है कि जब बालकों को गुस्सा आता है तो वो खेलने के लिए चले जाते हैं, जब तक कि पहले से अच्छा महसूस नहीं करते। उनके व्यवहार में निम्न में से कौन सा प्रतिरक्षा तंत्र परिलक्षित होता है? तो दोस्तों वो होता है कौन सा? तो वो होता है दोस्तों विस्थापना। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कौन सिद्धांत व्यक्त करता है कि मानव मस्तिष्क एक बर्फ की बड़ी चट्टान के समान है जो कि अधिकांशतः छिपी रहती है एवं उसमें चेतन के तीन स्तर हैं? बताइए। तो दोस्तों वो है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं। छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विद्यालय में। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मूल्यांकन का उद्देश्य है, मूल्यांकन का उद्देश्य है तो दोस्तों मूल्यांकन का उद्देश्य है, देखिए उत्पादक जीवन जीने के लिए शिक्षा किस सीमा तक तैयार कर पाई है का पुष्टि पोषण प्रदान करना। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? तो किसे बेहतर मानते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। तो यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए आवश्यक है। दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए आवश्यक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कम अवधि की परीक्षाओं में अंतरण। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, व्याख्यान विधि का दोष है। व्याख्यान विधि का दोष है वो क्या है?
दोस्तों वो है यह शिष्य को हिस्सा लेने के लिए अवसर देता है। तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, उच्च लक्ष्य प्राप्ति में मनोयांत्रिक कार्य क्षेत्र हैं। उच्च लक्ष्य प्राप्ति में मनोयांत्रिक कार्य क्षेत्र हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नागरिकीकरण। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, रेडियो कार्टून नाटक योजना सहायक उपकरण नहीं है। दिए गए सहायक सामग्री के लिए शिक्षण शास्त्र की दृष्टि से उपयुक्त क्रम को पहचानिए। तो दोस्तों वो है श्रव्य सामग्री, आरेख सामग्री, क्रियाशील सामग्री। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, एक विद्यार्थी पिछले तीन दिनों की रिपोर्ट के आधार पर आगामी दिनों की भविष्यवाणी करता है। ध्येय यानी कि लक्ष्य की सिद्धि सक्षमता पर आधारित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें प्रयोग। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ भूगोल शिक्षण में प्रत्यक्ष अवलोकन विधि की बेहतर संभावनाएं रखता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मलेशिया की रबड़ की खेती। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने आपको ये पहला नंबर का जो मॉडल पेपर है वो Political Science का करवा दिया है ft Grade के लिए। दोस्तों रोजाना मेरे साथ में चलते जाइए और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।